नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रीना। आप सभी का स्वागत है reenaskitchen में। आज मैं आपके सामने imli khajoor ki khatti meethi chutney की recipe शेयर करने जा रही हूँ। इस chutney को आप एक बार बनाकर फ्रिज में स्टोर कर कर रख लीजिए। एक से दो महीने आप इस chutney का आराम से उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको recipe पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने सबसे पहले 100 ग्राम इमली ली है। यहाँ पर मैंने जो इमली ली है उसमें बीज बिल्कुल भी नहीं है। यदि आपके पास बीज वाली इमली है तो पहले आप बीज को इमली से निकाल लीजिए। इसी तरह यहाँ पर मैंने 50 ग्राम खजूर लिए हैं। यहाँ पे भी मैंने सीडलेस खजूर लिए हैं। यदि आपके खजूर में बीज हैं तो आप उन्हें भी पहले निकाल लीजिए। आप चाहें तो यह chutney केवल इमली से ही बना सकते हैं। सबसे पहले हमें खजूर को इमली के साथ मिक्स कर लेना है। अब मैं उसमें पानी डालूंगी और मैं इसे धो लूँगी। मैं खजूर और इमली को एक से दो पानी से अच्छी तरह से धो लूँगी। इस पानी को हमें छान लेना है। खजूर और इमली साफ़ होने के बाद अब मैं इसमें साफ़ पानी डालूंगी। अब मैं इसे ढककर एक घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दूंगी। एक घंटे के बाद आप देख सकते हैं इमली और खजूर अच्छी तरह से भीग चुके हैं। अब मैं इन्हें थोड़ा सा हाथों से मैश कर लूँगी। हम एक बार फिर से चेक कर लेंगे कि इमली और खजूर में कोई बीज रह तो नहीं गया है। अब हमें इसे एक मिक्सचर में डालकर इसे पीस कर इसका फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एकदम फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब एक बड़े बर्तन के ऊपर मैंने छन्नी को रखा है और हमने जो पेस्ट बनाकर रखा था हमें उसे छान लेना है। चम्मच से छानने में इसे थोड़ा टाइम लगता है। यदि हम इसे हाथों की सहायता से छानेंगे तो यह प्रोसेस जल्दी हो जाएगी। अच्छी तरह से छानने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी, जिससे थोड़ा बहुत भी इमली और खजूर का पल्प रहेगा वो भी अच्छी तरह से छन जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर इमली और खजूर को मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। अब एक कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल लेंगे। सबसे पहले उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा चटकने के बाद हींग डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच। अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हमने जो इमली और खजूर के पल्प को बनाकर रखा था उसे डाल देना है। मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप पानी डाला है, हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब हम इसमें उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद यहाँ पर मैंने आधा कप गुड़ लिया है, उसे भी हमें डाल देना है।
अब यहाँ पर मैंने चार बड़े चम्मच शक्कर ली है, उसे भी हम डाल देंगे। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हमें इसे लगातार चलाते हुए पका लेना है। दोस्तों, अभी आपको chutney के ऊपर यह झाग नज़र आ रहा होगा। जैसे जैसे हम chutney को पकाएंगे और chutney पक जाएगी तो यह झाग आना बंद हो जाएगा और chutney एकदम शाइनी बनकर तैयार हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं झाग आना थोड़ा कम हो चुका है। chutney को हमें मीडियम फ्लेम में ही पकाना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं chutney में झाग आना बिल्कुल भी बंद हो चुका है और chutney एकदम शाइनी सी हो गई है। इसका कलर भी चेंज हो चुका है। chutney लगभग पककर तैयार है। अब हमें इसमें कुछ फ्लेवर के लिए सूखे मसाले डालना है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक लिया है। आधा चम्मच काला नमक डालेंगे। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच भुंजे हुए जीरे का पाउडर लिया है, उसे भी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च ली है। आप चाहें तो इसकी जगह नॉर्मल मिर्च भी डाल सकते हैं। काली मिर्च ली है आधा चम्मच। अब यहाँ पर मैंने एक चम्मच सोंठ का पाउडर लिया है, इसे आप ज़रूर डालिए, इससे chutney में टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मसालों के साथ हमें chutney को एक मिनट के लिए और पका लेना है। एक मिनट के बाद यहाँ पर chutney बनकर तैयार है। जब आप कलछी को उल्टा करके देखते हैं तो आपको chutney की एक कोट नज़र आएगी। इसका मतलब chutney एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार है। दोस्तों, जब chutney अच्छी तरह से ठंडी हो जाएगी तो यह थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो लीजिए, इमली और खजूर की चटपटी खट्टी मीठी chutney बनकर तैयार है। आप इसे समोसे, चाट, dahi bade, pani पूरी, भेल पूरी, पकोड़े, भजिया किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और यदि दोस्तों आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।